खंबा घनी Mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे एमआरपीएन्स? I hope आप सभी बहुत अच्छे हैं। आज संडे है, मैंने बोला था एक मैं स्ट्रैटेजी सीरीज लेकर आऊंगी आप सबके लिए आरएएस एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, तो वो सीरीज आ गई है, ठीक है। तो संडे को, हर संडे को एक स्ट्रैटेजी वीडियो आया करेगा और जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होंगे, जिससे आपको एक बहुत ब्रॉड पर्सपेक्टिव मिलेगा कि आपको तैयारी कैसे करनी है और आप इधर उधर इधर उधर उलझना जो है छोड़ दोगे। तो आज हम बात करेंगे आरएएस में सबसे पहले प्रीलिम्स की तैयारी कैसे करनी है और वो भी कम टाइम पीरियड के अंदर, यानी कि 120 डेज। 120 डेज के मतलब है कि चार महीनों के अंदर, ठीक है। अभी जिन जिन के कुछ डाउट्स होंगे कुछ स्टूडेंट्स के, जब आरएएस प्रीलिम्स की हम लोग बात करते हैं तो वो डाउट क्या होगा, सबसे पहले मैं बता देती हूँ। प्री और मेंस की साथ साथ तैयारी करनी है, ठीक है। आंसर राइटिंग अभी से शुरू कर दे, ठीक है। ये जो कॉमन डाउट्स हैं जो बच्चे मुझसे ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पूछते हैं, ठीक है। और क्या आरएएस की तैयारी 120 दिन में पॉसिबल है, ठीक है। तो क्या पॉसिबल है, जिसके ऊपर वीडियो है तो उस पर तो क्वेश्चन होना ही नहीं चाहिए, वेरी मच पॉसिबल है। अगर आप फुल कंसंट्रेशन के साथ, फुल फोकस के साथ ध्यान से पढ़ोगे तो चार महीने काफ़ी हैं। मैं बात कर रही हूँ आरएएस प्रीलिम्स की तैयारी की, ठीक है। अब जिन लोगों का क्वेश्चन ये होगा प्री और मेंस की साथ साथ तैयारी करनी है, अलग अलग करनी है, इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो लेकर आऊंगी कि प्री की तैयारी करते हैं और मेंस की तैयारी करते हैं तो दोनों में क्या क्या सिमिलैरिटीज हैं, ठीक है, क्या क्या समानताएं हैं जब तैयारी करते हैं और क्या क्या डिफरेंसेस हैं। अभी आज हम बात करेंगे, देखो जब हम दूसरी क्लास में जाते हैं तो पहली क्लास को पास करना पड़ता है, ठीक है, दसवीं क्लास में तभी होते हैं, आठवीं नौवीं क्लास को पास करते हो। तो आज हम बात कर रहे हैं मेंस देने के लिए, यहाँ पर ये पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेंस एग्जाम देने के लिए प्री क्लियर होना ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो इसके ऊपर आज हमारा फोकस रहेगा। जो बच्चे एक्सक्लूसिवली एक लिमिटेड टाइम पीरियड के अंदर प्रीलिम्स की तैयारी करना चाहते हैं, जिनका पूरा फोकस प्रीलिम्स के ऊपर है, तो इसका मतलब आज की वीडियो उनके लिए है जो बिगिनर्स हैं, जो प्रिपरेशन स्टार्ट करना चाह रहे हैं, ठीक है, और जो इस कंफ्यूजन में नहीं है कि पहले ही दिन आंसर राइटिंग कैसे कर ले। पहले दिन आंसर राइटिंग नहीं होती है, पहले प्रीलिम्स के लिए तैयारी की जाती है, एक बेस बनाया जाता है, उसके बाद हम मेंस के ऊपर आते हैं, ठीक है। प्री और मेंस की कॉमन तैयारी उतनी ही है जो प्री और मेंस में कॉमन सब्जेक्ट्स है, ठीक है, जो कॉमन सब्जेक्ट्स हैं आपके, जैसे कि Rajasthan GK, ठीक है, इंडिया एंड वर्ल्ड GK, ठीक है। लेकिन हाँ, डिफरेंस है, एक लेवल का डिफरेंस है, उसकी मैं बात आज नहीं करूंगी। आज मेरा पूरा फोकस है सिर्फ और सिर्फ RAS prelims के ऊपर, क्योंकि पहले मेरा मानना है प्री निकलना जरूरी है, तभी मेंस में बैठोगे, ठीक है। वरना ये गलती बहुत सारे स्टूडेंट्स करते हैं, यूपीएससी में भी मेंस की तैयारी करते रहते हैं, उनका मेंस के वो स्कॉलर बन जाते हैं, लेकिन उनका यूपीएससी प्री नहीं निकलता, ठीक है। तो आज की प्रिपरेशन सबसे पहले मैंने बता दिया है ऑडियंस कौन सी होनी चाहिए, वही बच्चे इस वीडियो को देखें जिनको ये है कि 120 दिन के अंदर 4 महीने में पहले हम अपना प्रीलिम्स किसी ना किसी तरीके से श्योर कर लें कि हमारा प्रीलिम्स क्रैक होना चाहिए। क्लियर है सबको? ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रीलिम्स के जो सब्जेक्ट्स हैं उनको मैंने बेसिकली 4 पार्ट्स में डिवाइड किया है। सब लोग अपना सिलेबस मोबाइल में खोल लीजिएगा, हाथ में रखिएगा सिलेबस, जिसके पास नहीं हो सिलेबस बता देना, टेलीग्राम पे मैं उसका लिंक शेयर कर दूंगी, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले पॉइंट RPSC prelims की स्ट्रेटजी में जो आपको मेंस में हूबहू काम आने वाला है, जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, वो है Rajasthan GK. 50 के करीब क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। कितने क्वेश्चन आएंगे? 50 के करीब। तो पहला इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जो हमें RAS prelims के लिए तैयार करना है वो है Rajasthan GK. दूसरे नंबर पे आपका आएगा रीजनिंग और मैथमेटिक्स, मेंटल एबिलिटी, जिसके 18 से 20 क्वेश्चन आने वाले हैं आपके पेपर में। तीसरे नंबर पे आपका आएगा current affairs, 10 क्वेश्चन तो आ ही जाते हैं, 8 से 10 क्वेश्चन यहां से आएंगे। और चौथे नंबर पे आपका आएगा साइंस, ठीक है, क्योंकि साइंस उन्होंने स्पेशली मेंशन किया, जनरल स्टडीज एंड साइंस का पेपर है, ठीक है, तो साइंस से क्वेश्चन आएंगे। और उसके बाद हम बात करेंगे लास्ट में किसकी, इंडिया एंड वर्ल्ड GK की। क्लियर है सबको? तो ये 4 या 5 पार्ट्स में कुल मिला के हमने RAS prelims के सिलेबस को डिवाइड किया है, ठीक है। अब सबसे पहले जब भी आप तैयारी करें तो Rajasthan GK तैयार करें। क्यों? क्योंकि वो आपका प्री मेंस का जो चक्कर है उस चक्कर से आप फ्री हो जाओगे। जितना आप पढ़ोगे वो प्री का यूं का यूं आपके मेंस में काम आना ही है, हर सूरत हाल वो काम आएगा, कहीं नहीं गया आपका मेंस, कहीं भाग के नहीं जा रहा है। अरे रुको <laughs> एक सेकेंड, ठीक है, कहीं नहीं गया। तो Rajasthan GK में भी प्रिपरेशन कैसे करनी है सब्जेक्ट वाइज, कौन सा सब्जेक्ट पहले कौन सा सब्जेक्ट बाद में। तो सबसे पहले आप ज्योग्राफी प्रिपेयर करो। कौन सा सब्जेक्ट प्रिपेयर करोगे, ज्योग्राफी या आर्ट एंड कल्चर? देखो दो तरीके हैं तैयारी करने के, सबसे आसान सब्जेक्ट पहले कर लो या सबसे मुश्किल सब्जेक्ट, आपकी मर्जी है। जब मैंने RAS prelims अपने बच्चों को तैयारी करवाई थी तो पहले मैंने आर्ट एंड कल्चर करवा दिया था, क्योंकि ये लास्ट में प्रेशर बहुत बिल्ड करता है, इसका सिलेबस बहुत डिफिकल्ट है। तो अगर आप पहले मुश्किल चीज करना चाहते हो, आपकी मर्जी है, इन दोनों में इंटरचेंज किया जा सकता है। पहले आर्ट एंड कल्चर कर सकते हो, ठीक है, और दूसरे नंबर पे फिर आप ज्योग्राफी कर सकते हो, मर्जी है आपकी, ठीक है। तो कुछ भी कर सकते हो, दोनों में आपकी चॉइस है। ज्योग्राफी में ये है जो आप याद करोगे फैक्चुअल क्वेश्चन है, डायरेक्ट डायरेक्ट आंसर आएंगे, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर थोड़ा सा मुश्किल है, कुछ टॉपिक जैसे कि लिटरेचर वाला टॉपिक बहुत मुश्किल है, तो मैंने वो सबसे पहले करवा के खत्म करवा के उसको रख दिया था साइड में। तो इस तरीके से, ठीक है। तो आप प्रायोरिटी वाइज कौन से सब्जेक्ट चूज करोगे, ज्योग्राफी, उसके बाद art and culture, then economy की बात करें प्रीलिम्स में, अगर आपसे स्टैटिक इकोनॉमी Rajasthan की कुछ चैप्टर्स तो बिल्कुल डिक्टो कॉमन है ज्योग्राफी और इकोनॉमी के जो यूं के यूं पढ़ने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वही टॉपिक्स तैयार कर लेना जो कॉमन है ज्योग्राफी में और इकोनॉमी के अंदर। उसके बाद जो ज्यादातर क्वेश्चंस आएंगे वो आपको करना होगा उस टाइम का लेटेस्ट इकोनॉमिक सर्वे, जो कि हम आपको करवाई देते हैं, मैं यूट्यूब पे कराती हूँ इकोनॉमिक सर्वे, ठीक है, क्योंकि फ्री डॉक्यूमेंट है, गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट है, पिछली बार भी करवाया था कॉलेज लेक्चरर के लिए, जैसे ही आपका एग्जाम आएगा तब मैं दोबारा से भी करवाऊंगी इसको, ठीक है। तो इकोनॉमी के लिए इकोनॉमिक सर्वे करोगे, चार पांच क्वेश्चन यहां से आने ही आने हैं, आते ही हैं हर बार, हर सूरत हाल, ठीक है। उसके बाद आप प्रिपेयर करो Rajasthan Polity और लास्ट में प्रिपेयर करो हिस्ट्री, क्योंकि मुश्किल होती है, डायनेस्टीज पढ़नी पड़ती है, इसके अंदर सभ्यताएं पढ़नी पड़ती हैं, तो थोड़ा सा मुश्किल होती है। जिनकी हिस्ट्री अच्छी है, जिन्होंने हिस्ट्री में ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, उनकी बात नहीं कर रही हूँ, बाकी सभी स्टूडेंट्स की बात कर रही हूँ, तो वो लास्ट में हिस्ट्री कर सकते हैं। सब्जेक्ट प्रायोरिटी आपको समझ में आ गया कैसे कैसे पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपको हर सब्जेक्ट को कितने दिन देने हैं, 20 से 25 दिन, ठीक है। 20 से 25 दिन में वेरी मच पॉसिबल है, पॉलिटी छोड़ के, पॉलिटी में कम समय लगेगा, 15 दिन का काम है वो, आप बहुत आसानी से इन सब्जेक्ट्स को तैयार कर सकते हो, इन सब्जेक्ट्स को बड़े आसानी से तैयार कर सकते हो, 20 से 25 दिन आपको लगेंगे। Rajasthan इकोनॉमी मैंने बता दिया, इकोनॉमिक सर्वे से कर लो, वेरी इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पे डेली कितने घंटे देने हैं, जिनके पास 8 से 10 घंटे, अभी लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी का जितना फायदा उठा सकते हो उठा लो, वरना फिर मैं बता रही हूँ जो बच्चे पढ़ रहे हैं और जिन्होंने पढ़ना छोड़ दिया है तो आगे कौन निकलेगा, जो पढ़ रहे हैं। सीधी सी बात है, कॉम्पिटिशन है, यहाँ पे सिर्फ पास नहीं होना आपको, ठीक है, यहाँ पे रेस लगी हुई है, कट ऑफ के चक्कर में नहीं पड़ना कि कट ऑफ से एक नंबर ज्यादा, दो नंबर ज्यादा, फिर आप क्वेश्चन ढूंढते फिरोगे, ये क्वेश्चन आरपीएससी ने गलत आंसर दे दिया, ये दे दिया, रिट लगाते फिरोगे, उस लेवल तक जाना ही क्यों है, उससे ऊपर ही क्रॉस करो ना कि आप सेफ हो, ताकि आपको वो रिजल्ट आने के जो 25 दिन आपको मिलते हैं, 20 से 25 दिन, उसमें आपको ऐसे नहीं रहना पड़े, आप अपनी मेंस की तैयारी पे पूरा फोकस कर पाओ। क्लियर है सबको? तो ये चीज है, ठीक है। हर सब्जेक्ट को आपको 20 से 25 दिन देने। टाइम की बात करूं, जिसके पास ज्यादा टाइम है वो 6 घंटे भी लगा सकते हैं। मैंने एवरेज टाइम लिया है हर बच्चे का जो मतलब डेली 8 घंटे तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, डेली 8 से 10 घंटे जिनके पास हैं वो पढ़ पा रहे हैं, तो आप 4 घंटे इस सब्जेक्ट को दीजिए, ठीक है। बुक कौन सी पढ़नी है, हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए लक्ष्य की बुक काफी है, लक्ष्य पढ़ लो, पनोरमा पढ़ लो, काफी है, एक ही बुक पढ़ो। अभी आरबीएससी की बुक्स में क्यों नहीं बोल रही हूँ, क्योंकि प्रीलिम्स हमें लिमिटेड टाइम में क्रैक करना है। कितने टाइम में? लिमिटेड टाइम के अंदर क्रैक करना है, ठीक है। आरबीएससी की बुक्स मेंस में तो काम आएंगी, प्री में भी काम आएंगी, लेकिन प्रीलिम्स के लिए आपका लक्ष्य और पनोरमा बुक से काम चल जाएगा, बिल्कुल चल जाएगा। क्लियर है सबको? तो एक बुक होगी तो ज्यादा बर्डन नहीं रहेगा, Rajasthan GK आपकी कवर हो जाएगी, 40-50 क्वेश्चन आते हैं यहाँ से, सही है। उसके बाद डेली आपको इसको 4 घंटे पढ़ना है, ठीक है। सिंपल प्रिपरेशन अगर करना चाहते हो बहुत सहूलियत के साथ, खासतौर पे English&HindiMedium वाले बच्चे जिनके पास की बुक्स भी ज़्यादा अवेलेबल नहीं है, डॉक्टर भल्ला की एक बुक आती है, वहां से ठीक ठाक सिलेबस आपका कवर होगा। तो आप मेरे प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो, हिंदी English&HindiMedium दोनों में अवेलेबल हैं। बुक पढ़नी बहुत आसान हो जाएगी, मैंने बहुत सिंपल तरीके से टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ जैसे आप यूट्यूब पे देखते हो वैसे ही पढ़ाया हुआ है। क्लियर है सबको? तो ये सब्जेक्ट्स आपके बन जाएंगे, बीस बीस दिन में डिवाइड करोगे आप, अस्सी नब्बे दिन आपको लगेंगे, आप Rajasthan GK तीन महीने में तैयार कर सकते हो। ठीक है, ये तैयारी, मैं ऐसी तैयारी की बात नहीं कर रही हूँ कि एक बार पढ़ना है और हो गया। आप मेरी स्पेशल क्लास देखना, मेरी प्लस क्लास देखना। यहाँ पे तैयारी का मतलब है अगर आपने रिवर्स टॉपिक पढ़ लिया तो उसकी साथ साथ रिवीजन होनी चाहिए, तीन बार साथ साथ रिवीजन होनी चाहिए, साथ साथ वो टॉपिक कवर करने के बाद आपके mcqs भी बनने चाहिए। mcqs प्रैक्टिस के लिए English&HindiMedium में धरोहर किताब आती है, पढ़ी नहीं है यहाँ पे मैं दिखा देती, और हिंदी मीडियम के लिए लक्ष्य या दिशा की किताब आती है, कोई भी एक किताब आप लोग ले सकते हो। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सबको। उसके बाद हम बात करते हैं रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी। यहाँ से नंबर निकालना बहुत आसान है, रीजनिंग आसान होती है, मेंटल एबिलिटी आसान होती है। इसको आपको डेली एक महीना या चालीस दिन साथ साथ प्रैक्टिस करना है, डेली के दो घंटे। ठीक है, डेली के दो घंटे आप शाम को प्रैक्टिस दोगे। अब जो पिछले वाले में दो घंटे बच गए हैं उसमें क्या करोगे, उसमें जब आप एक टॉपिक पढ़ लोगे तो mcqs बनाओगे। ठीक है, दो दिन में आठ घंटे में आपका Rajasthan की नदियां कवर हो गया, तीसरे दिन बैठ के उसके mcqs बनाने आपको। अगर आपके पास छह घंटे हैं तो टॉपिक जल्दी कवर हो जाएगा, तीसरे दिन आप mcqs बनाओगे या दूसरे दिन। ठीक है, इस तरीके से टाइम को एडजस्ट करना है आप सबको, सही है। तो चालीस दिन में आप रीजनिंग, मेंटल एबिलिटी कवर कर रहे हो, ये हो गया। बुक कौन सी है, आर एस अग्रवाल की बुक ले लेना, बिल्कुल simple, Hindi medium English medium दोनों में आती है। जब ये कर लो तो पैरामाउंट की बुक बाद में आप ले सकते हो क्योंकि इसमें शॉर्ट ट्रिक्स दिए हुए हैं। लेकिन बेसिक बच्चों के लिए जो बिगिनर्स हैं उनको यही कहूंगी आर एस अग्रवाल की बुक से आपका काम चल जाएगा, आराम से आप लोगों की तैयारी हो जाएगी। तीसरे नंबर पे बात करते हैं current affairs, जिसके लिए हम सबका दिल धक धक करता रहता है, करता रहता है कि नहीं करता रहता है, कहां से करें। तो current affairs का ये कहूंगी मैं, जैसे हफ्ते में एक बार कराती हूँ संडे को बारह बजे, ठीक है। अब मैंने नया प्लान सोचा है कि मंडे को आप सबके लिए या वीक में एक बार किसी भी दिन, ठीक है, या दस पंद्रह दिन में एक बार पूरा एक मेगा रिवीजन वीडियो लेके आऊंगी जो कि आधे घंटे या चालीस मिनट का होगा, उससे आपके सारे current affairs revise हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद भी वहां से आप कर सकते हो। उसके बाद भी अगर मन में डाउट है तो मैगजीन ले सकते हो, मूमल या क्रोनोलॉजी, ठीक है। कितने साल के करने हैं, आइडियली एक साल के करने होते हैं, अगर एक साल के नहीं कर पा रहे हो तो छह महीने के करो। मूमल की दो दो महीने की मैगजीन आती है, तीन मैगजीन खरीदो और या फिर छह मैगजीन खरीदो और उसको कवर करो। क्रोनोलॉजी का फायदा ये है इसमें थोड़ा डिटेल ज्यादा आता है, ये मेंस में भी आपको हेल्प करेगी, ठीक है। प्रीलिम्स के लिए मूमल काफी है और बहुत आसान भाषा में दी हुई है, बहुत अच्छी बुक है, ठीक है। तो मैं मूमल प्रेफर करती हूँ अभी जितने आपको mcqs करा रही हूँ, और उसके बाद जो है आपको क्रोनोलॉजी से भी मैं आगे आने वाले टाइम में दोनों ही मैगजीन्स फॉलो करने वाली हूँ, ठीक है। ये चीज हो गई तो आप उससे फॉलो कर सकते हो। क्लियर है सबको? आरबीएससी बुक्स मैंने बता दिया, ज्यादातर आपको मेंस में हेल्प करेंगे, क्योंकि अभी आप आरबीएससी बुक्स पढ़ने बैठोगे, उनके नोट्स बनाने बैठोगे, इतना टाइम नहीं है आप लोगों के पास। और अगर मैं सोच तो रही हूँ जून में प्लान कर रही हूँ आरबीएससी बुक स्टार्ट करने का, देखिए अब कितना काम मैं कर पाती हूँ, कितना टाइम मिलेगा उसके अकॉर्डिंग। क्लियर है सबको? तो current affairs क्या डेली डेली पढ़ो, अगर यूट्यूब पे वीडियोस आ रहे हैं, स्पेशल क्लास में संडे को एक दिन एक घंटा देना पड़ गया तो क्या हो गया, तो हफ्ते का एक दिन तय कर लो या फिर महीने में दो दिन या एक हफ्ता लगा के पूरी मैगजीन खत्म कर दो, इसकी चार पांच दिन लगा के एक हफ्ता लगा के पूरी मैगजीन निपटाओ, खत्म, ठीक है। तो current affairs पे कहूंगी डेली डेली टाइम वेस्ट ना करें, क्योंकि आप उसमें फिर उलझ के रह जाते हो, ठीक है, उसके चक्कर में फिर आपका कुछ भी तैयार नहीं होता है। अगर तो यूट्यूब पे वीडियो आ रहा है, अगर तो स्पेशल क्लास में आपको कराया जा रहा है तो तो है ठीक, अदरवाइज मैगजीन अगर पकड़ के बैठे हो तो उसको कंप्लीट करके ही छोड़ना। Rajasthan के 10 से 15 पेज आते हैं उसके अंदर, ठीक है, तो उसको अगर पूरी कवर करने लगोगे डेली के 4 घंटे पढ़ के तो 4-5 दिन में फिनिश हो सकती है बड़े आराम से, ठीक है, क्लियर है सबको? तो ये हो गया आपके 80-90 दिन जा रहे हैं Rajasthan GK करने में, इसमें साथ साथ 2 घंटे आप पढ़ रहे हो reasoning, mental ability. Current affairs के हमने 2-3 दिन फिक्स कर लिए हैं, मैं तो यही बोलती हूँ हफ्ते में एक बार या फिर 10 दिन निकाल दो पूरी current affairs magazine निपटाने के लिए, ठीक है। अगर 10 दिन 4-5 घंटे डेली पढ़ोगे तो सारी मैगजीन्स हो ही जाएंगी, इतना तो पढ़ेंगे हम लोग, राइट। उसके बाद जब आपका रीजनिंग का 40 दिन में खत्म हो जाता है, उसके बाद आ जाओ आप साइंस पे, ठीक है। साइंस में डेली के वही 4 घंटे देने पड़ेंगे, 30 दिन के लिए आप पढ़ रहे हो रीजनिंग के बाद। साइंस में क्या है सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट तो current affairs related topics आएंगे स्पेस टेक्नोलॉजी में, डिफेंस टेक्नोलॉजी में, इन सब के अंदर, ठीक है, नैनो टेक्नोलॉजी में, यहाँ से तो पूछेंगे करंट ओरिएंटेड। और इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, IT, ये इंटरनेट से करना पड़ता है, मैंने करवाया हुआ है प्लस वाले बैच में, आप वहां से भी कर सकते हो। और बेसिक के लिए, बिल्कुल बेसिक के लिए ल्यूसेंट की किताब पढ़नी है, वहां से आपके बेसिक क्लियर होंगे फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के। और क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी के लास्ट 5 चैप्टर पढ़ने हैं बायोटेक्नोलॉजी वाले टॉपिक के लिए, ठीक है, यहां से आपको पढ़ना है। उसके बाद human body, food and nutrition, health वाले चैप्टर्स जो है एनसीईआरटी की किताबों से, पूरी एनसीईआरटी नहीं पढ़नी है, 9th to 12th की जो एनसीईआरटी है, जो जो टॉपिक्स आपके सिलेबस में मेंशन्ड है वो आपको करने हैं, ठीक है, क्लियर है सबको, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिर जो लास्ट का टाइम आपके पास बचता है, ठीक है, इसके बाद जैसे 30 डेज हो गए, 40 दिन हो गए, अभी कितने दिन हुए, 40 प्लस 30 दिन मान के चलो 70 दिन आपके 2 महीने, 2.25 महीने, या मैं बोल लूँ कि 2.5 महीने लग गए। उसके बाद इंडिया एंड वर्ल्ड GK आप करो, ठीक है। इंडिया एंड वर्ल्ड GK कहाँ से करनी है, प्योर एंड प्योर एनसीईआरटी से करनी है। आरपीएससी का ट्रेंड है, एनसीईआरटी से ज्यादातर क्वेश्चन आते हैं या फिर मैप बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, वो एनसीईआरटी से हो ही जाएंगे, ठीक है। आप ज्यादा करें तो इंडिया के लिए 11th और 12th की एनसीईआरटी पढ़ ले, बुक्स उठा के देख लेना, क्वेश्चन आते हुए मिल जाएंगे आपको। वर्ल्ड की एनसीईआरटी भी पुरानी आती है, 6th 7th 8th class की, वहां से कर सकते हो, पुराने में वो कवर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है सबको। तो यहां से आप कर सकते हो। इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री के लिए बिपिन चंद्रा की क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी बुक्स आती है। मतलब कहने का ये है इंडिया और वर्ल्ड जीके के लिए आपको एनसीईआरटी की किताबें फॉलो करनी है। अगर आपको और डिटेल बुक लिस्ट चाहिए तो मुझे बता देना, आरएएस प्रीलिम्स के लिए बुक लिस्ट के लिए एक अलग से भी वीडियो बना देंगे, मैं आपको बुक लिस्ट दे दूंगी, ठीक है। अलग से सेपरेट pdf के अंदर मेरे पास है, अगर आप कहोगे तो टेलीग्राम पे शेयर भी कर देंगे उसको। सही है, क्लियर है सबको? तो ये जब आप कर लोगे उसके बाद आपको तीस दिन मिलेंगे। हालांकि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपकी तीन बार रिवीजन में मान के चल रही हूं, आप साथ साथ करने वाले हो उसी टाइम। पहली बार टॉपिक पढ़ने में अगर एक घंटा लग रहा है, दूसरी बार करने में उसको पंद्रह मिनट लगेंगे, उससे दूसरी बार करोगे पांच मिनट में हो जाएगा। बशर्ते शर्त यह है कि पहली बार टॉपिक बहुत अच्छे से किया गया हो, हर बार पहली दफा की तरह नहीं लगे। और साथ साथ अगर आप mcqs बनाते हो तो बहुत मिनिमम रिसोर्सेज में आपके आरएएस की प्रीलिम्स की तैयारी एक सौ बीस दिन में की जाती है। लास्ट के जो तीस दिन बचेंगे उसमें क्या करोगे, ज्यादा टाइम दोगे mcqs प्रैक्टिस में और कम टाइम दोगे जो आप अपने जस्ट नोट्स बनाए हुए होंगे आपने उसकी रिवीजन में प्रीलिम्स आपका निकल जाएगा, ठीक है। मेरे ऊपर खुद के ऊपर ट्राई टेस्टेड है, मैंने इंटरव्यू तक फेस किया है, तो आप लोग अगर चाहें तो मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हैं। सही है, क्लियर है आपको? तो ये RAS प्रीलिम्स का स्ट्रैटेजी वीडियो था, आपको बताना है वीडियो कैसा लगा, ठीक है। यहाँ मैं कोई मेंस की बात नहीं कर रही हूँ, मेंस के लिए अलग से वीडियो आएगी। जो बच्चे पूरे एक साल का फुल प्लान चाहते हैं आरएएस प्रीलिम्स और मेंस की तैयारी कैसे करें, उसके लिए अलग वीडियो आएगी। तो आरएएस की तैयारी मल्टी डायमेंशनल है, कई तरीके से की जा सकती है। बहुत सारे ग्रुप्स हैं बच्चों के, कुछ ऐसे हैं जो अभी BA first year second year में कर रहे हैं तो उनके लिए एक अलग से प्लान, वो RPSC की बुक्स पढ़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास दो तीन साल का टाइम है। जिनके पास कम टाइम है, जो मतलब जो डेडलाइन पे हैं, जिनकी एज कंप्लीट हो रही है, लिमिटेड टाइम पीरियड में तैयारी करना चाहते हैं, तो उनके लिए तो ये बेस्ट स्ट्रेटजी है वन ट्वेंटी डेज के अंदर। या फिर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो स्मार्ट होते हैं कि प्रीलिम्स तो हाथ में कर लें आते ही, मेंस के लिए भले ही उनके पास एक साल पड़ा हो लेकिन वो प्रीलिम्स को कंट्रोल कर लेना चाहते हैं, तो वो चार महीने में प्रीलिम्स अपना निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये स्ट्रेटजी जिसको सूट करे आप लोग बड़े आराम से यूज करिएगा। और इसके अलावा और आपको किस तरह के वीडियोस चाहिए बताइएगा जरूर। और अपनी प्रिपरेशन को आसान बनाने के लिए आप Unacademy प्लस से जुड़ सकते हैं। Rajasthan GK English Hindi medium दोनों मीडियम में मैंने पढ़ाया हुआ है, आंसर क्वेश्चंस mcqs की प्रैक्टिस भी करा रहे हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हो। अभी ट्वेल्व प्लस टू कॉम्बो आया है और ट्वेंटी फोर प्लस थ्री, ठीक है। बारह महीने के साथ दो महीने का Subscription फ्री है, दो साल के साथ तीन महीने का Subscription फ्री है। कल शायद मैंने गलती से तीन साल बोल दिया हो तो बात को ऐसे पकड़ लेते हो एकदम से बच्चे सारे, ठीक है। तो सबको पता है ना, स्लिप ऑफ टंग हो जाता है कभी कभी, ठीक है। तो ये अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है, इसको ज्वाइन करें, लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए ऑफर है। इसके साथ साथ एक्स्ट्रा दस परसेंट डिस्काउंट के लिए MRP ten code आप लगाइएगा। जो बच्चे आरएएस की तैयारी कर रहे हैं वो एक साल या दो साल का Subscription लें, ठीक है। एक स्कॉलरशिप टेस्ट होता है जिसमें आपको स्कॉलरशिप मिलता है प्लस ज्वाइन करते हुए, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। संडे को शाम को चार बजे ये टेस्ट होता है, आप इस टेस्ट को भी दे सकते हैं, ठीक है। इसमें पहले 25 रैंक्स तक आने वाले बच्चों को मिलता है, ठीक है। तो आरएएस के मैं बैचेस दिखा देती हूँ आपको।
हाँ ठीक है, ये बच्चे एक आरएएस की टेस्ट सीरीज है जो अभी 15 मई से स्टार्ट हुई है, ये आपको प्लस के अंदर मिलेगी। और ये हमारे आरएएस 22 का बैच है जिसमें मैं आपको Indian polity, Rajasthan art and culture पढ़ा रही हूँ। 21 का बैच है जिसमें मैं आपको इंडियन पॉलिटी इन डिटेल पढ़ा रही हूँ, Rajasthan आर्ट एंड कल्चर। अच्छा, मेरी इमेज ये रही ना, मैं अपनी इमेज ढूंढ रही हूँ, ठीक है। तो बहुत सिंपल तरीके से मैं कैसे पढ़ाती हूँ, मेरी बहुत सारी वीडियोज पड़ी हुई है, learn with tricks, Rajasthan polity series चलाई हुई है मैंने, दिशा की हम mcqs की बुक सीरीज कर रहे हैं, तो वहां पे आप जाके देख सकते हैं, प्रतिबद्ध सीरीज देख सकते हैं। और मेरी फेवरेट तो लर्न विद ट्रिक्स है और Mharo Rajasthan है, तो वो वीडियो देख सकते हैं। अभी प्लान कर रही हूँ टेन के हो रहे हैं तो Mharo Rajasthan पे एक और नया मस्त सा वीडियो बनता तो है, ठीक है। MRP10 कोड लगाना मत भूलिएगा, आपकी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से होगी, प्रीलिम्स मेंस टेस्ट सीरीज आप सारे दे पाओगे। सब्सक्राइब नाउ पे क्लिक करने के बाद आपको प्लान, मंथली प्लान चूज करना होता है बच्चे इसमें, ठीक है। मैं बताती हूँ कैसे, रुकिएगा। हाँ, तो ज़्यादातर आरएएस के लिए मैं रिकमेंड करती हूँ दो साल, क्योंकि हमारी आरपीएससी दो साल लगा देती है एक भर्ती में। इसको ज्वाइन कर लो या फिर एक साल का, दोनों बेनिफिशियल है। सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल दो साल का है, साढ़े सात हज़ार रुपये का आपको पड़ेगा, पच्चीस महीने का नहीं, चौबीस प्लस तीन सत्ताईस महीने का आपको Subscription मिल जाएगा। MRP10 लगाने पे ये आपको साढ़े सात हज़ार रुपये का पड़ रहा है, पचहत्तर सौ साठ रुपये का। आप इसको ज्वाइन करिएगा, ठीक है। आईफोन से मत करना, लैपटॉप से, एंड्रॉयड से कर लो। और आपकी अपनी Unacademy है, ज्वाइन करना, मेरी प्लस इनर सर्कल कम्युनिटी का पार्ट बनो, ठीक है। मैं आप सब लोगों के लिए स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस हूँ, हमेशा रहूँगी, आगे नए नए इनोवेटिव तरीके से आपको पढ़ाते रहेंगे। स्ट्रैटेजी वीडियो कैसा लगा बताइएगा ज़रूर, कौन कौन से टॉपिक्स पे आपको वीडियो चाहिए। आज का जो वीडियो है ये कुछ आपके माइंड में सेंस बना रहा है, मुझे टैप टाइप कीजिएगा यस मैम, ठीक है। मुझे बताइएगा कि हाँ ये इस स्ट्रैटेजी से हम चार महीने में अपनी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। फोकस पूरा चाहिएगा, आपको टाइम देना पड़ेगा, but it is very much possible, ठीक है। तो आई होप वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलिएगा, कमेंट दीजिएगा, अपना फीडबैक दीजिएगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है अगर आप लोग एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज करते हैं। आप सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम।